Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं Nifty bank Nifty for 25 August 2023। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें। स्टार्ट करते हैं with big player data. Big player data की बात करूँ तो देखो ये डेटा तो आप अवॉइड अवॉइड कर सकते हो। Index future, stock future and stock option. Main data क्या है, एक तो इंडेक्स ऑप्शन। इंडेक्स ऑप्शन में FII ने 18,000 करोड़ की बाइंग की है, यानी बड़ी बाइंग है। हो सकता है मार्केट में कुछ वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिले, बट चीज़ें क्या डिफरेंस जो दिख रहा है यहाँ पे मार्केट में, अगर हम देखें कैश मार्केट में FII DII दोनों ने बाइंग की, अच्छी खासी बाइंग की, बट उसके बाद भी अपर लेवल से सेलिंग प्रेशर जनरेट हुआ है। ठीक है, तो ये सेलिंग प्रेशर जनरेट हुआ है या ये मूवमेंट कराया गया है, ठीक है, क्योंकि आज सब बुलिश थे तो फंसाने के लिए मार्केट को बेयरिश कर दिया, बट मार्केट एक्चुअल में क्या बेयरिश है, क्योंकि यहाँ तो कैश मार्केट में इन दोनों ने बाइंग करे, जिस वे में मार्केट गिरा है उस वे में तो लग रहा था दोनों ने आ, सेलिंग की होगी, दोनों का डेटा यहाँ नेगेटिव में आएगा, है ना। लग रहा था दो हज़ार तीन हज़ार करोड़ की सेलिंग की होगी, बट हाँ इन्होंने तो आठ हज़ार करोड़ की दोनों ने मिलकर साढ़े सात आठ हज़ार करोड़ की बाइंग की, ठीक है, उसके बाद भी मार्केट डाउन है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये डेटा सपोर्ट नहीं कर रहा जो मार्केट का आज मूवमेंट था। अब ये एक्सपायरी मूवमेंट मान लो या क्या है कि मार्केट को डाउन साइड लेके गया, अब हो सकता है कल साइड वे खुले, थोड़ा प्रेशर दिखाएं और उसके बाद एक अपवर्ड मूवमेंट स्टार्ट हो, ठीक है, तो थोड़ा इस चीज़ को मार्केट में लेके चलना है ना। क्यों ये क्यों बोल रहा हूँ, आप बियरिश हो तो 250 के नीचे, 19,250 के नीचे बियरिश होना और 280 का एसएल लेके भी चलना, ठीक है, या 300 का मैक्सिमम एसएल ले लेना, इससे ज़्यादा नहीं है ना। 300 के ऊपर आ जाए तो वापस आप मार्केट में साइड हो जाना और 350 से ऊपर जाए तो फिर बुलिश हो जाना। कहाँ बियरिश, यहाँ ही बियरिश, अदरवाइज मत होना, है ना। तो थोड़ा सा ये हो सकता है कल फंसाने की कोशिश करें, है ना, क्योंकि नेगेटिविटी मार्केट में आज शो की है, बट हो सकता है कल या तो side way to positive movement दे दें, है ना, या फिर एक बड़ा डाउन साइड मूवमेंट हो कि 250 भी टूट जाए और 19,000 की साइड मार्केट जाना स्टार्ट करें। बट जो डेटा सपोर्ट कर रहा है, डेटा ये सपोर्ट कर रहा है कि यार ये दोनों ने पोजीशन बनाई है ना कि सेल की है ना। तो अगर लोअर लेवल टूटते हैं तभी बियरिश होना, अदरवाइज साइड वे मार्केट हो तो आप भी साइड हो जाना, है ना। चलो वॉलेटिलिटी रहेगी क्योंकि 18,000 करोड़ की इन्होंने ऑप्शन बाइंग की है। अब बात कर लेते हैं चार्ट की। चार्ट में लेवल कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, देखो 471 के ऊपर जब तक नहीं निकलता कोई बुलिश मत होना, यानी अगर आप चाहो तो आप अपनी ट्रेड कर सकते हैं, बट हाँ 471 के ऊपर बुलिश नहीं होना। और अगर हम 380 के नीचे बियरिश हों तो वो 300 टू टू 59 इस लेवल तक के लिए इवन 300 पे बुक कर लें और फिर वेट करें कि यार 260 ब्रेक हो या 380 ब्रेक हो, ठीक है। तो 19,380 इसके ऊपर अगर मार्केट आता है, अगर गैप डाउन हो इसके ऊपर आता है तो हम बुलिश हो सकते हैं फॉर 471। 471 के ऊपर अगर मार्केट सस्टेन करता है तो इस टाइप के मूवमेंट फिर आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। इससे पहले 471 से पहले आप इतने बुलिश मत होना, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक और यहाँ से लेकर यहाँ तक, देखो ये 5-6 दिन इसी रेंज में मार्केट ने ट्रेवल किया। तो यहाँ अगर आप बुलिश हो या यहाँ बियरिश हो तो इस टारगेट के लिए, और यहाँ अगर बुलिश हो तो इस टारगेट के लिए, ठीक है। इस वे में आपको ट्रेड करना है, ये नहीं कि हाँ ये भी टूट जाएगा वो भी टूट जाएगा, इस वे में नहीं करना, ठीक है। तो छोटे-छोटे टारगेट है ना, स्टॉप लॉस लेके चलना है। अगर आपको 471 के ऊपर मार्केट दिखे, सस्टेन करने लगे, तो फिर आप five four, five fifty four and then six forty five, ये दो लेवल के लिए ट्रेड कर सकते हैं। अगर हमें 369 है ना इसके नीचे दिखता है तो 259 बस यहाँ तक, यहाँ बुक कर लेना, इससे पहले ही बुक कर लेना, है ना। और अगर ये टूटता है तो 177 और ये भी टूटता है तो 19,080, ये लेवल है, है ना। तो लेवल टू लेवल ट्रेड करना है। इस रेंज में थोड़ा सा बस छोटे-छोटे टारगेट, छोटे-छोटे स्टॉप लॉस, ये ही लेके चलना है। आई होप ये चीज़ें क्लियर होंगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम Banknifty की। Banknifty की अगर हम बात करें, कैंडल बियरिश है, ठीक है। अब देखो ये इस टाइप की कैंडल पहले बनी थी, उसके बाद देखो मा-, मार्केट ने किस टाइप के मूवमेंट दिए थे। अगर हम बात करें तो अभी क्या है, जब तक 570 के ऊपर नहीं जाता, 570 के ऊपर जाएगा 44,900, 990 या 45,000 तक के लिए बुलिश हो सकते हैं, इस, इसके ऊपर जाएगा तो, है ना। और अगर 44,320 के नीचे जाता है तो आपको फिर 44,000 एंड देन 43,662 ये टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। कब मिलेंगे? जब 322 के नीचे जाएगा, तो 322 टू, अ, 568 इसके बीच में आप अवॉइड करना ट्रेड को, है ना। यहाँ पर पहले भी आया है और वापस चला गया है, ठीक है। तो ये लेवल, ये रेंज यानी, अ, ट्रेड के लिए नहीं है। अगर यहाँ से घूम के इसके ऊपर जाए तो आपको एक अच्छा मूवमेंट अपवर्ड डायरेक्शन में मिल सकता है। और अगर इसके नीचे आए यानी 43,990 के नीचे चला जाए या 44,000 के अराउंड चला जाए तो आप 43,200 का एसएल लेके forty four thousand two hundred का एसएल लेके इस एसएल के साथ नीचे की ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, ठीक है। सो, लेवल क्लियर है forty three thousand six sixty two, forty four thousand, forty four thousand three twenty and forty four thousand five seventy, ठीक है। ये ब्रेक होगा तो forty four thousand, forty five thousand, even forty five thousand four hundred, ठीक है। ये लेवल अभी नेक्स्ट वीक के लिए रहेंगे। बात कर लेते हैं Option Chain की। Option Chain की बात करूं तो 31 August के लिए 19,400 के अराउंड क्लोजिंग है, 19,400 के अराउंड क्लोजिंग है। एंड अगर हम बात करें तो रेजिस्टेंस 19,400 पे 55 लाख, 19,500 पे देखो कितना स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, 1 करोड़ 18 लाख, ठीक है। उसके बाद नहीं है, है ना, क्योंकि इसके बाद अगर मूवमेंट आया तो यहाँ पे 66 लाख बैठे हैं, बट हाँ उतना नहीं है जितने यहाँ बैठ चुके हैं, ठीक है। नीचे अगर सपोर्ट की बात करें तो 500 अभी भी सपोर्ट है और, अ, 400 भी अभी सपोर्ट है, ठीक है। एंड इसके बाद 300 अभी सपोर्ट है, है ना। तो फ-, ये सब चीज़ें सब रेजिस्टेंस है, 3 रेजिस्टेंस, ये 3 सपोर्ट्स हैं। बट ये चीज़ आप खुद सोचना कि four, 19,500 resistance, सपोर्ट क्यों है, क्योंकि मार्केट तो है 370 के अराउंड था, 500 सपोर्ट क्यों है, क्योंकि इन्हें लग रहा है कि मार्केट ऊपर आएगा या इन्हें उम्मीद है कि मार्केट को ये ऊपर लेकर आएंगे। तो यहाँ से एक जर्नी आपको यहाँ दिख सकती है। और मैं ये नहीं बोलूँगा कि यहाँ पे सेल ऑन राइज करना, नहीं करना यहाँ सेल ऑन राइज, ठीक है। सेल ऑन राइज नहीं करना हमें, बाय ऑन डिप कर सकते हो आप। 300 पे हम कॉल बाय कर सकते हैं विद 250 एस एल, ठीक है, 300 के अराउंड। एंड अगर हम सेल ऑन राइज की बात करें तो आप सेल ऑन राइज कर सकते हो 4, इस पे तो रहने देना, 650 पे, 650 पे आपका एक पुट बनेगा, 600 टू 650 और 680 आपका एसएल रहेगा, ठीक है। न-, और इसके अलावा कहाँ सेल ऑन राइज कर सकता है, अगर रिस्की ट्रेडर हैं आप तो 450 के अराउंड आप सेल कर सकते हो विद 480 एसएल लेके, ठीक है। तो यहाँ पुट खरीद सकते हो विद 450 एसएल लेके, ठीक है। एंड अगर, अ, नीचे से जाके ऊपर आए तो 380 पे आप ट्राई कर सकते हो, 380 टू 390 यहाँ पर आप ट्राई कर सकते हो। जब नीचे जाए 60 70 50 और ऊपर आए और यहाँ तो एक मिनट सस्टेन करें तो आप यहाँ इस लेवल पे 380, 90,380 पे कॉल ट्राई कर सकते हो विद 350 एज एस एल लेके, ठीक है। सो, अ, कहाँ कॉल एंड पुट ट्राई करना है वो मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। अगर हम बात करें Banknifty की, तो Banknifty में देखो 44,500 के अराउंड, अ, मार्केट क्लोज हुआ है। एंड यहाँ पर अगर हम देखें तो देखो 44,500 पे 17 लाख और यहाँ पर भी around 17 lakh call and put writer same बैठे हैं, ठीक है। यहाँ अगर मैं देखूँ 44,800 पे 10 लाख एंड देन 45,000 पे 23 लाख, तो ये तो आपके स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहेंगे। सपोर्ट की बात करूँ तो सपोर्ट कहाँ कहाँ बिल्ड हुआ है, तो एक तो सपोर्ट यही है 44,500 पे, देन 44,000 पे एंड देन 43,500 पे, ठीक है। ये आपके सपोर्ट बिल्ड हुए हैं। एक सपोर्ट यहाँ पे भी है छोटा सा 44,200 पे। तो कॉल अटेम्प्ट कहाँ कहाँ बनता है, कॉल अटेम्प्ट हमारा यहाँ बनेगा और कॉल अटेम्प्ट हमारा 200 पे बनेगा। दोनों पर आपका फिफ-, यहाँ 50 पॉइंट का एसएल रहेगा, यहाँ 100 पॉइंट का एसएल रहेगा, ठीक है। यहाँ 50 का एसएल रहेगा तो आप, अ, 150 पॉइंट के लिए, अ, ट्राई करेंगे और यहाँ 100 का एसएल रहेगा तो यहाँ 200 पॉइंट के लिए आप ट्राई करेंगे, ठीक है। पुट कहाँ बनेगा, तो पुट एक तो आपका बनेगा 750 पे, 750 पे, ठीक है। 750 पे पुट बनेगा विद 800 एज एस एल लेके और 45,000 पे आपका पुट बनेगा, यानी nine eighty, forty four thousand nine eighty पे विद हंड्रेड पॉइंट एस एल लेके, यानी 100 के ऊपर तक, ठीक है। तो ये आपके पुट और कॉल के लेवल रहेंगे। रेजिस्टेंस सपोर्ट, अ, ये सब चीज़ें सही हैं। यहाँ एक चीज़ और देखने की बात है कि यार इसमें अगर मैं देखूँ तो call writer, call writer sorry put writer in the money बैठा है, जबकि call writer in the money नहीं बैठा। कॉल राइटर को डर है कि मार्केट ऊपर खुल सकता है, जबकि आज थर्सडे, अ, यानी 31 तारीख की हम देख रहे हैं, थर्सडे को अगर बात करें तो नेक्स्ट एक्सपायरी पे दोनों साइड वाले बैठ जाते हैं, ठीक है। यानी निफ्टी में भी देखेंगे तो दोनों साइड वाले बैठे हैं और जनरली मेरे लास्ट वीडियोस भी देखेंगे तो यहाँ दोनों साइड आके बैठ जाते हैं। बट यहाँ पर मार्केट डाउन जा रहा था लेकिन ये अनवाइंडिंग कर रहे हैं, तो ये एक इंडिकेशन है, हो सकता है नहीं भी हो, बट हाँ मैं 80% ये है कि मार्केट किसी पॉइंट से रिवर्स होगा और अच्छा खासा रिवर्स होगा, है ना। तो इस चीज़ को थोड़ा सा समझ के चलना, ठीक है। यानी आप पुट साइड में एस एल स्ट्रिक्ट रखना है ना, कॉल साइड में हो सकता है आपको अच्छे मूवमेंट दिखें और पुट साइड में अगर मूवमेंट आया तो 250 यानी 19,250 के नीचे निफ्टी में और bank Nifty में 44,200 के नीचे, ये दो लेवल हैं, इनके नीचे ही आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा, है ना। सो आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। Thank you.